आज जो हम लोग करने वाले हैं appeals from original decree, appeals from original decree, section 96 से लेकर 99 ए तक इसका प्रोविजन है। सेक्शन 96 से लेकर 99 ए तक इसका प्रोविजन है। ऑर्डर 41, इसको हम लोग सेक्शन 96 को रीड विथ ऑर्डर 41 करेंगे, ठीक है ना। राइट डाउन करते चलिएगा, जो दिक्कत होगी फिर बाद में हम लोग उसको डिस्कस करेंगे। Section 96 read with order 41, appeals from original decree, appeals from original decree, write down करते चलिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है ना, बहुत काम आएगा आप लोगों को जुडिशरी में, मेंस में क्वेश्चन बनता है यहां से। सबसे पहले सेक्शन 96 जो है हम उसको रीड करते हैं। सुनिए सेक्शन 96 क्या कहता है। सेक्शन 96, इसको हम लोग फर्स्ट अपील कहते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं first appeal, first appeal. Section 96, an appeal shall lie from every section, ये जो पढ़ रहे हैं हम लोग अपील फ्रॉम ओरिजिनल डिक्री, इसको हम लोग फर्स्ट अपील बोलते हैं। Section 96 provides that an appeal shall lie from every decree passed by any court exercising original jurisdiction to the court which is authorized to hear appeals from the decision of such court. ठीक है ना, unless the appeal is expressly barred by the court or any other law. अब सुनिएगा, अपील किसको बोलते हैं, हम लोग पिछले क्लास में, पिछले वीडियो में हम लोग डिस्कस किए थे। अपील क्या होता है, हम लोग फिर से उसको रीचेक के लिए जाते हैं जुडिशियल, हम लोग उसको क्या करते हैं, सुपीरियर कोर्ट से उसको क्या करते हैं, फिर से जो इंफीरियर कोर्ट है उसके डिसीजन को फिर से हम लोग क्या करवाते हैं, उसमें रीचेक करवाते हैं। ठीक है, कल ये सब डिस्कस कर चुके हैं हम लोग। अब समझिएगा सेक्शन 96 क्या कहता है। सेक्शन 96 कहता है appeal shall lie from every decree passed by any court. किसी भी कोर्ट के द्वारा जो डिक्री पास किया जाता है उसके अगेंस्ट में हम लोग अपील में जाते हैं। किसी भी कोर्ट के द्वारा जो डिक्री पास होता है, ठीक है ना, जिस भी कोर्ट का अपना ओरिजिनल जुडिक्शन है, ठीक है ना, उसके कोर्ट के द्वारा, उस कोर्ट के द्वारा जो डिक्री पास किया जाता है, हम लोग उसके अगेंस्ट में क्या होता है, उस कोर्ट में जिसको कि अपील सुनने का अधिकार है, वहां हम लोग अपील में चले जाते हैं। जब तक कि आप लोगों को कल बताए थे, पिछले क्लास में बताए थे आप लोगों को, जब तक कि डिबार ना किया जाए, जब तक कि एक्सप्रेसली रोका ना जाए कि आप इस मामले को अपील में नहीं ले जा सकते हैं, तब तक हम हर एक डिक्री के अगेंस्ट में, जहां यह प्रोविजन है कि आप अपील में जा सकते हैं, हम इंफीरियर कोर्ट के द्वारा जो डिक्री पास किया जाता है उसको हम लोग अपील में लेकर जाते हैं। क्लियर? ये लाइन तक क्लियर? यहां तक कोई दिक्कत नहीं? बोलिएगा, यहां तक कोई दिक्कत नहीं किसी को? हाँ, जब तक कि unless the appeal is expressly barred, जब तक कि अपील को एक्सप्रेसली बार ना किया जाए, ठीक है ना, इस कोड के द्वारा, यानी सीपीसी के द्वारा या कोई और अदर लॉ के द्वारा, तब तक, ठीक है ना, एन अपील सेल लाई, अपील किए जाएंगे फ्रॉम एवरी डिक्री, हर एक डिक्री के अगेंस्ट में, from passed by any court, किसी कोर्ट के द्वारा जो डिक्री पास किया गया है, जो कि एक्सरसाइजिंग कर रहा होगा अपना ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन, जिसका ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन होगा किसी मामले को सुनने का, अगर वह कोई डिक्री पास किया है तो उसके अगेंस्ट में हम लोग अपील में जाएंगे। फर्स्ट अपील 96 आपको यही चीज कह रहा है। क्लियर? नेक्स्ट आ जाइए हम लोग, who can file appeal, appeal कौन फाइल करेगा, कौन अपील में जाएगा? सबसे पहला क्वेश्चन जो होता है, अपील में आखिर जाएगा कौन, ठीक है ना। इन जनरल, ठीक है ना, कोर्ट इसमें जो है आपका सीपीसी कहीं यह प्रोवाइड नहीं किया है, कोई प्रिस्क्राइब नहीं किया कि हु कैन फाइल अपील, लेकिन हम लोग चूंकि प्रोसीजर में इस बात को जानते हैं हम लोग, ठीक है ना, a person having a grievance, यानी कि जो पार्टी दुखी हो जाएगा, जो पार्टी का अपना क्लेम होगा, जो पार्टी हार जाएगा, ठीक है ना, वह क्या होगा, against a decision can file an appeal, ठीक है ना। जो पार्टी आपको जिसके अगेंस्ट में डिक्री पास हो गया होगा वह पार्टी क्या होगा, अपील में चला जाएगा। यही आपको कह रहा है हु कैन फाइल अपील, कौन अपील में जाएगा, तो जिसका क्या बनेगा, ग्रीवियंस बनेगा, वह अपील में जाएगा। क्लियर? जो कि अपील से अफेक्टेड हो जाए, सॉरी, जो कि डिक्री से अफेक्टेड होगा, अफेक्टेड बाय द डिक्री, या फिर उसका लीगल रिप्रेजेंटेटिव, जो इन जनरल आप लोग जानते हैं, ये सब अपील में जा सकता है। क्लियर? बोलिएगा, यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक कोई दिक्कत?
हाँ सुनते चलिएगा, बहुत आसान चीज है, हम सिंगल टॉपिक वाइज बना के आप लोग को दे रहे हैं, सुनिएगा। अब इसी चीज का जो प्रोसीजर है, हम लोग तो सब्सटेंटिव राइट पर है इस चीज को कि हम लोग कहां अपील में जा सकते हैं, कहां अपील में नहीं जा सकते हैं, सेक्शन में लिखा हुआ है। और बोले थे कि ये हमारा इनहेरेंट राइट नहीं है, बल्कि ये स्टेच्यू के द्वारा दिया गया हमको राइट है, ठीक है ना। तो अब जो इसका प्रोसीजर लिखा है कि आप अपील में कैसे जाएंगे, अपील के लिए क्या प्रोसीजर है, वह ऑर्डर 41 में लिखा हुआ है। ओरिजिनल डिक्री के अगेंस्ट में जो हम लोग इसका जो प्रोसीजर है कि अपील में कैसे जाएंगे, ऑर्डर 41 राइट डाउन कर लीजिएगा, हम पढ़ेंगे ऑर्डर 41 रूल 1, ऑर्डर 41 रूल 1। अब सुनिएगा, बहुत अच्छा चीज है, अपील के साथ क्या-क्या चीज जाता है, कैसे अपील में हम लोग जाते हैं, सुनिएगा। Every appeal shall be preferred in the form of memorandum. Appeal में हम लोग जो लग-, जाते हैं, अपील में जो हम लोग एप्लीकेशंस लगाते हैं, उसके साथ एक मेमोरेंडम भी जाता है। Every appeal shall be preferred in the form of memorandum, memorandum जाता है साथ में, ठीक है ना। Memorandum shall be accompanied by a copy of the judgment, ठीक है ना। मेमोरेंडम के साथ क्या रहता है, आप जो वहां जजमेंट लिए हुए हैं इंफीरियर कोर्ट का, वह साथ में लगाना होता है, ठीक है ना। उसके बाद मेमोरेंडम सेल कंटेन, और मेमोरेंडम में क्या चीज रहेगा, तो memorandum shall contain the grounds of objection to the decree appealed against. आप अपना जो ऑब्जेक्ट, जिस ग्राउंड को लेकर आप अपील में गए हैं, ठीक है ना, वो जो ऑब्जेक्शन आप लगा रहे हैं कि हम इसलिए आए हैं, वहां हम इस चीज से नाखुश हो गए या उस चीज, ये चीज ऐसे नहीं हुआ, ठीक है, जैसा होना चाहिए था, तो आपका जो ऑब्जेक्शन है उस वो चीजें आप कंटेन मेमोरेंडम में लिखेंगे कि हम इस चीज के लिए आए हुए हैं, ठीक है ना, अपील में। क्लियर? एक मेमोरेंडम आता है साथ में, मेमोरेंडम में जजमेंट की कॉपी रहेगी, ठीक है ना, और साथ में ग्राउंड लिखा हुआ रहेगा ऑब्जेक्शन का कि हम क्यों आए हैं अपील में। बोलते चलिएगा, क्लियर ये चीजें? हम्म, यानी कि ऑर्डर 41 रूल 1, ठीक है ना। अब इसी का 2 में देखिएगा क्या-क्या कंटेंट रहेगा, क्या-क्या कंटेंट रहता है मेमोरेंडम में। रूल 1 का 2 में क्या लिखा हुआ है सुनिएगा। The name and description of appellant and respondent, जो आदमी अपील में गया है उसका नाम और रिस्पोंडेंट का नाम और डिस्क्रिप्शन आप लोग देख लीजिएगा, अपने बेरट निकाल लीजिए, राइट डाउन करते चलिए, अंडरलाइन करते चलिए।
ठीक। Second, ground of objection concisely under the distinct heads, क्या-क्या हमारा ऑब्जेक्शन है उसको हम लोग राइट डाउन करते चलेंगे। Numbered consecutively and without argument और नैरेटिव, बहुत बड़ा हम लोग नहीं लिखते हैं, प्रिसाइज फॉर्म में लिखते हैं कि हम लोग का क्या-क्या ग्राउंड है, ऑब्जेक्शन क्यों कर रहे हैं हम लोग, ठीक है ना। जो अपीलेंट है वो ऑब्जेक्शन क्यों कर रहा है, क्यों आए हैं कोर्ट में अपील में, वो प्रिसाइज फॉर्म में लिखा हुआ रहेगा। तीसरा, सिग्नेचर ऑफ अपीलिएंट और ऑफ प्लीडर, या तो प्लीडर का सिग्नेचर रहेगा या फिर अपीलिएंट का उसमें सिग्नेचर रहेगा, ठीक। द कॉपी ऑफ जजमेंट, ये बता ही दिए हैं, जजमेंट की कॉपी रहेगी, डिक्री की कॉपी रहेगी, ठीक है ना, जिसके अगेंस्ट में आप जा रहे हैं वो डिक्री या फिर जजमेंट अगर आ गया है तो जजमेंट की कॉपी, ठीक है ना। इतनी चीजें मेमोरेंडम में रहेगा, ठीक है। इतनी कॉपी आपको चाहिए मेमोरेंडम में, इतना चीज हमको कंटेंट चाहिए हमको किस चीज में, मेमोरेंडम में। कंटेंट ऑफ द मेमोरेंडम जो लिखा हुआ है अपील का, वो रूल 1, ऑर्डर 41 रूल 1 का जो है 2 में देखिएगा, सब रूल 2 में। क्लियर? क्लियर? हाँ। अब एक अपीलिएट कोर्ट जो है, जो कोर्ट में आप अपील में गए हैं, हैं, केवल आप लोग सेक्शन मेंशन करते चलिएगा, हम हेड बताते चलते हैं, सेक्शन में अंडरलाइन करते चलिएगा वहां या वहां लिखते चलिएगा। एक अपीलिएट कोर्ट का क्या-क्या पावर है, जब आप अपील में गए तो जो अपीलिएट कोर्ट के पास क्या-क्या पावर है आपके अपील को लेके, वह सुनिएगा और सेक्शन और ऑर्डर मेंशन करते चलिएगा। सबसे पहला पावर ऑफ अपीलिएट कोर्ट सुनिएगा, पावर ऑफ अपीलिएट कोर्ट, क्या-क्या पावर है अपीलिएट कोर्ट का। सबसे पहला power to decide the case finally. सबसे पहले आप अगर अपील में गए हैं तो उस केस को डिसाइड कर सकता है। सेक्शन 107, सेक्शन 107 सबसेक्शन 1 क्लॉज ए में लिखा हुआ है यह बात, और इसी का ऑर्डर 41 का रूल 24 में लिखा हुआ है। मेंशन करते चलिएगा, हम धीरे-धीरे बोल रहे हैं, आप लोग मेंशन करते चलिएगा। सबसे पहला पावर क्या है कि अपील को सुनेगा और फाइनली केस को डिसाइड कर देगा। सेक्शन 107 सबसेक्शन 1 क्लॉज ए, 107 का सबसेक्शन 1 क्लॉज ए और रूल 24 में, रूल 24, ऑर्डर 41 पढ़ रहे हैं, उसमें रूल 24 पहला पावर। दूसरा पावर क्या है, ठीक है ना, पावर टू रिमांड। इस सब चीज को बाद में एलोबरेट करेंगे, आप लोग पहले, पहले आप लोग मेंशन करते चलिए। रिमांड का पावर है, power to remand, section 107 sub section 1 clause B, और ऑर्डर जो है 41 ही रहेगा, रूल 23 एंड 23 ए, ऑर्डर 41, रूल 23 एंड 23 ए, और सेक्शन जो है 107 सब सेक्शन 1 क्लॉज बी। ठीक, दो हो गया। तीसरा पावर सुनिएगा, power to frame issue and refer them for trial. वह इशू फ्रेम करवा लेगा, जो आपका अपीलेट कोर्ट है वह इशू फ्रेम करवा सकता है और रेफर कर सकता है फिर ट्रायल के लिए कि जाइए वहाँ ट्रायल करवा लीजिए आप। इशू मेंशन कर देगा, इशू फ्रेम करवा लेगा और फिर ट्रायल के लिए भेज देगा। Section 107 sub section 1 clause C, rule 25 and 26, rule 25 and 26, rule 25 and 26। हम्म, Faizal के बोलिए। Next power, power to take additional evidence. अगर अपीलेट कोर्ट को लगेगा कि हमको कुछ और एडिशनल एविडेंस चाहिए, कुछ हमको और एविडेंस देखना है, तो वह भी यह अपीलेट कोर्ट कर सकता है कि हम एडिशनल एविडेंस भी मंगा सकते हैं कि जाइए हमको ये एविडेंस लाइए। Power to take additional evidence, section 107 subsection 1 clause D, और रूल जो है वह 27 से लेकर 29 तक इसका प्रोविजन है, सेक्शन 27 से लेकर 29 तक। Power to take additional evidence, power to take additional evidence, video मिल जाएगी, वीडियो से आप लोग उसको लिखेंगे, ठीक है ना। सेक्शन 107 सब सेक्शन 1 और उसका क्लॉज डी, और रूल जो है 27 से लेकर 29 तक है।
और नेक्स्ट पावर, अगला पावर क्या है अपीलेट कोर्ट का? तो कहता है पावर टू मॉडिफाई डिक्री। वो जो डिक्री के अगेंस्ट, डिक्री के अगेंस्ट में जो आप आए हैं उसको मॉडिफाई करने का अधिकार है, पावर टू मॉडिफाई डिक्री। यह ऑर्डर 41 के रूल 33 में लिखा हुआ है। Order 44, 41, sorry, order 41 rule 33, rule 33, rule 33। Clear? Rahul, Arpana, Anshu, Pinky, Rani, सब क्लियर है? ये क्या क्या एक अपीलेट कोर्ट के पास क्या क्या पावर है हम लोग देख लिए, कहां कहां क्या क्या पावर लिखा है अपीलेट कोर्ट के पास, ये सब अधिकार। रूल 33, 33। नेक्स्ट आइए, अब सुनिएगा और आगे कुछ नहीं बोले। रूल 33 में यह प्रोविजन है, बोले तो rule 33, power to modified decree. Next हमारा पॉइंट है, ठीक है ना, स्टे ऑफ डिक्री। डिक्री जो मिला है उसको जो स्टे करने का अधिकार है अपीलेट कोर्ट का, या फिर जिस कोर्ट से डिक्री है वो कोर्ट स्टे लगा सकती है कि नहीं लगा सकती है, एग्जीक्यूट करने पर रोक लगा सकती है कि नहीं, वो हम लोग देखेंगे ऑर्डर 41 रूल 5 में। सुन लीजिए क्या कह रहा है, निकाल लीजिए, पढ़, हम पढ़ते हैं, सुनिएगा। An appeal shall not operate as a stay of the proceedings under a decree or order appealed against. ध्यान से सुनिएगा ये क्या कहना चाह रहा है। Order 41 rule 5, an appeal shall not operate as a stay of the proceedings. आपका जो कोर्ट है जिसने कि आपको डिक्री पास किया है, ठीक है ना, तो आप क्या हुआ, डिक्री वहां से पास हुआ, इसके अगेंस्ट में चला गया कोई अपील में, तो अपील में जाने का यह मतलब नहीं हुआ कि डिक्री पे रोक लग जाएगा, डिक्री के प्रोसीडिंग्स पे रोक लग जाएगा, डिक्री के एग्जीक्यूशन पे रोक लग जाएगा, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है। मान लीजिए कि जो इंफीरियर कोर्ट है वो आपके फेवर में डिक्री पास किया, एक इंफीरियर कोर्ट आपके फेवर में डिक्री पास किया, तो अब वो डिक्री पास हुआ तो वो एग्जीक्यूट होगा, ऑब्वियस सी बात है। हम चले गए अपीलेट कोर्ट में, हायर कोर्ट में चले गए अपील में अगेंस्ट द डिक्री, तो हम अपील में चले गए, इसका यह मतलब नहीं हुआ कि वो जो डिक्री एग्जीक्यूट होगा वो उस पर स्टे लग जाएगा, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है, रूल 5 कह रहा है, ठीक है ना।
Execution of a decree shall also not be stayed merely because of filing of appeal. हम अपील का में फाइल कर दिए, अपील में चले गए, यह अपने आप में यह नहीं बताता है कि डिक्री पे रोक लग जाएगा। Unless the appellate court stay the execution, जब तक कि अपीलिएट कोर्ट उस डिक्री के एग्जीक्यूशन पे रोक नहीं लगा देगा, वो इंफीरियर कोर्ट को कहेगा कि रुक जाइए, अभी स्टे लगा रहे हैं, अभी एग्जीक्यूट मत कीजिएगा, अभी हमको सुन लेने दीजिए पहले, उसके बाद फर्दर आप कार्रवाई कीजिएगा। सिर्फ हम अपील में चले गए इसका यह मतलब नहीं है कि जो इंफीरियर कोर्ट का जो डिक्री पास किया हुआ है उस पर रोक लग जाएगा। क्लियर यह बात? तो हम अपील में गए, अगर अपील में सुना तो हम स्टे के लिए कहेंगे, तो अगर अपीलिएट कोर्ट स्टे लगा देगा तो फिर स्टे लगेगा, अदरवाइज उसका एग्जीक्यूशन पे कोई स्टे नहीं लगा हुआ माना जाएगा। Anshu clear, Arpana clear, Rahul clear, ये चीजें ठीक है। हम्म। अब आइए नेक्स्ट, ऑर्डर 41 का रूल 11 देखिए क्या कह रहा है। Summary dismissal, summary dismissal main point हम बता दे रहे हैं फर्स्ट अपील में कहां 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 क्या क्या चीजें आपको मेंशन करना है, एग्जाम में लिखना है। <coughs> Summary dismissal, summary dismissal of appeal जो है वो प्रोविजन 41 में रूल 11 और 11 ए में मेंशन किया हुआ है, ठीक है ना। जनरल प्रिंसिपल क्या है? जनरल प्रिंसिपल है, ठीक है ना, जो रूल 11 में लिखा हुआ है, that appellant court is entitled to reject the appeal summarily when there is no prima facie substance in it, ठीक है ना। अगर आप अपील में गए हैं, जनरल नियम है कि जैसे ही आपका वो अपील देखेगा और उसको लगेगा प्राइमा फेसी, शुरुआत में लगेगा यार इसके अपील में कोई दम नहीं है, इस अपील में कोई खास बात है नहीं, ठीक है ना, बेकार यह अपील में आ गया है, तो वह आपके अपील को रिजेक्ट कर सकता है। अपीलिएंट कोर्ट क्या कर सकता है, अंडर 41 रूल 11 के हिसाब से वह क्या करेगा, उसको पावर है आपके अपील को रिजेक्ट करने का, ठीक है ना। जब उसको where there is no prima facie substance in it, कुछ मिलेगा ही नहीं तो रिजेक्ट कर देगा, जरूरी नहीं कि आपके अपील को एंटरटेन करें ही करें, ठीक है ना। बट रूल 11 ए क्या कह रहा है, ये कह रहा है that every appeal under rule 11, ठीक है ना, should be heard as expeditiously as possible as endeavour should be made to conclude the hearing the appeal within 60 day from date on which memorandum is appeal is filed. लेकिन अगर वह सुनेगा, ध्यान सुनिएगा मेरी बात को। सबसे पहले रूल 11 कह रहा है कि अगर प्राइमा फेसी में कुछ नहीं मिलेगा तो रिजेक्ट कर सकता है, ठीक। फिर कह रहा है अगर वह सुन रहा है, ठीक है ना, तो जिस दिन आप अपील के लिए मेमोरेंडम फाइल करेंगे, मेमोरेंडम की कॉपी जाएगी, मेमोरेंडम आप फाइल करेंगे तो within 60 days from the date which memorandum of appeal is filed, 60 दिन के अंदर वह क्या कर लेगा, हियरिंग कर लेगा और कंक्लूड कर देगा, ठीक है ना। 60 दिन के अंदर मेमोरेंडम फाइल करने के 60 दिन के अंदर as possible should be made to conclude the hearing the appeal within 60 days. 60 दिन के अंदर उसको जो करना होगा वह कर लेगा, सुन लेगा, रिजेक्ट कर देगा, ठीक है ना, पार्टी को नोटिस करना होगा नोटिस कर देगा, लेकिन वह कंक्लूड कर देगा within 60 days of filing the memorandum. Clear? आज हम लगा दिए, फाइलिंग कर दिए, विथ मेमोरेंडम फाइलिंग कर दिए कि हमको अपील में आना है, तो वो सुपीरियर कोर्ट, अपीलेट कोर्ट क्या करेगा, 60 दिन के अंदर उसको कंक्लूड कर देना है उसको। क्लियर? ठीक है। रूल 11 के हिसाब से ही अगर रिजेक्ट करने का अधिकार तो है ही, सुने ही है, अगर वह डिसमिस नहीं करता है, अपील जो है डिसमिस नहीं हुआ रूल 11 में, तो फिर कोर्ट क्या करेगा, एक डेट फिक्स करेगा। ये सब प्रोविजन है, सब देखिएगा, ये सब प्रोसीजर है, लोग ऑर्डर में पढ़ रहे हैं। वह क्या करेगा, एक डेट फिक्स करेगा हियरिंग के लिए। The court shall fix a date for hearing the appeal, कि भाई हम उस दिन आपकी अपील को सुनेंगे। Notice of such date shall be communicated to the court from which decree the appeal is made. Notice जाएगी, ठीक है ना। एंड द रिस्पोंडेंट, रिस्पोंडेंट को भी नोटिस जाती है कि भाई ये उस दिन को आइए, हम उस दिन को सुनेंगे आपको, आपकी अपील, <coughs> आपका पार्टी जो है वह अपील में आया है, रिस्पोंडेंट को भी नोटिस चला जाएगा, ठीक है। नोटिस मतलब सबको खबर हो, एक्नॉलेज हो जाएगा सबको कि आप इस डेट को हियरिंग हुआ अपील का। क्लियर? ये चीजें रूल 11 में आपका लिखा हुआ है। यही आपका फर्स्ट अपील का नियम है कि अगर अपील को इंटरटेन करना होगा तो पार्टी को नोटिस चली जाएगी, रिस्पोंडेंट को नोटिस चली जाएगी, उसके प्लीडर को नोटिस चली जाएगी, ठीक है ना। और जो डेट फिक्स है वो बता दिया जाएगा कि इस डेट को हम लोग क्या कर रहे हैं, अपील आपका सुन रहे हैं। चलिए, आपका बस इतना ही काम का चीज है अपील फ्रॉम ओरिजिनल डिक्री में। फर्स्ट अपील में हम लोगों को इतना सेक्शन मेंशन करना है, ऑर्डर सिर्फ सेक्शन 96 को मेंशन करना है, ऑर्डर 41 को मेंशन करना है, और जो जो रूल बोले हैं वह मेंशन कर देना है। अब इसमें, ठीक है ना, कोई विशेष चीज आपको बताने के लिए अब इसमें नहीं है। क्लियर?